मॉर्निंग बच्चों, आज Worksheet नंबर तेरह में हम एक चर वाले रैखिक समीकरणों की कुछ शाब्दिक समस्याएँ लेंगे। तो यहाँ पर जैसे महिमा और श्वेता, ये दोनों फ्रेंड्स आपस में बात कर रही हैं। महिमा ने श्वेता से उसकी उम्र पूछी तो श्वेता ने कहा, मेरी और मेरे बड़े भाई की उम्र दो क्रमागत सम संख्याएँ हैं। देखो कैसा जवाब दिया है श्वेता ने, दो क्रमागत सम संख्याएँ हैं और दोनों की आयु का योग तीस है। तो अब तुम खुद ही सोच लो मेरी उम्र कितनी होगी। तो महिमा सोच रही है कि दोनों की आयु का योग तीस है तो दस जमा बीस तीस होता है, लेकिन दस और बीस तो क्रमागत संख्या नहीं है। क्रमागत क्या होती है? जो एक के साथ एक चलती है, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये क्रम से चलने वाली संख्या है। लेकिन क्रमागत सम संख्या चाहिए तो सम संख्या हुई दो, चार, छः, जो दो से भाग होती हैं वो तुम्हारी सम संख्याएँ होती हैं। तो इस प्रकार की संख्या लेनी है। तो अब उसने फिर दो संख्याएँ सोची, उसने सोचा अठारह और बारह, ये सम संख्या भी है, इसका जोड़ तीस है, लेकिन ये फिर क्रमागत नहीं है, तो अब क्या करें। तो अब उसने टीचर के बताए तरीके से इसको हल किया महिमा ने। उसने श्वेता की उम्र मानी दो एक्स, क्योंकि सम संख्या लेनी है हमें, ठीक है ना, क्योंकि दो से गुना करोगे तो सम बन जाएगा। फिर उसके भाई की उम्र हो जाएगी दो एक्स प्लस दो, क्योंकि अगली क्रमागत सम संख्या के लिए दो जोड़ना पड़ेगा। अब इन दोनों को जोड़ के, यानी दो एक्स और दो एक्स प्लस दो को जोड़ के तीस आएगा। दो एक्स दो एक्स जोड़ोगे तो चार एक्स प्लस दो इक्वल टू तीस, दो को इधर ले जाओगे तो तीस में से दो गए अट्ठाईस। अब अट्ठाईस को चार से भाग किया तो ये तुम्हारा आ गया सात, तो एक्स का मान सात आ गया। दो को सात से गुना करोगे चौदह, श्वेता की उम्र आ गई फोर्टीन और उसके भाई की हो जाएगी फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन। ठीक है, इस प्रकार से ये प्रश्न हल हुआ। अब एक और क्वेश्चन है बहुत इंटरेस्टिंग कि प्रवीण के पास एक गुल्लक में एक सौ अस्सी रुपये हैं। उसने दक्ष से कहा इस गुल्लक में सिर्फ दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्के हैं और दो रुपये के सिक्कों की संख्या पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या का दुगना है। देखो क्या बोला कि गुल्लक में सिर्फ दो रुपये के और पाँच रुपये के सिक्के हैं और कोई सिक्का नहीं है, दो होगा या पाँच होगा, और दो रुपये के सिक्के पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या का दुगना है। तो अगर तुम पाँच रुपये के सिक्कों की संख्या को एस मान लो तो उसका डबल दो रुपये के सिक्कों की संख्या होगी, यानी टू एस हो जाएगा। पाँच रुपये के सिक्के अगर हमने एस माने तो दो रुपये के सिक्के दो एस हो जाएँगे। तो बताओ गुल्लक में कितने सिक्के हैं दो रुपये के और पाँच रुपये के, ये प्रश्न है। तो अगर मैं बोलती हूँ मेरे पास पाँच रुपये के तीन सिक्के हैं तो उसका मतलब क्या होता है, मेरे पास पंद्रह रुपये हैं। मैंने क्या किया, पाँच को तीन से गुना किया है ना। अगर मैं बोलूँ पाँच रुपये के सात सिक्के हैं तो इसका मतलब मेरे पास पैंतीस रुपये हैं। तो हम क्या करें, पाँच को सात से गुना करें। इसी प्रकार अगर मेरे पास पाँच के एस सिक्के हैं तो मेरे पास कुल रुपए हो गए पाँच गुना एस। इसी प्रकार दो रुपये के दो एस सिक्के हैं तो दो गुना दो एस हो गए दो के, तो दोनों को जोड़ के एक सौ अस्सी रुपये बनने चाहिए कुल। दो को दो से गुना करोगे चार एस, चार एस को पाँच एस में जोड़ोगे तो नौ एस, नौ एस इक्वल टू एक सौ अस्सी। ठीक है, नौ एस एक सौ अस्सी आ गए तो एस का मान हो गया एक सौ अस्सी बटा नौ, इसको हल करोगे तो बीस।
तो गुल्लक में पाँच रुपये के सिक्के हो गए बीस और दो रुपये के सिक्के हो गए दो एस, यानी दो गुना बीस चालीस। ठीक है, हल हो गया, आसान था ना। तो ये जो आपने आ, सोचा ना, यहीं पर आपको दिमाग लगाना है कि किसको कैसे क्या ले, तो ये तुम्हारे आराम से सरल समीकरण हल हो जाते हैं। अब ये दो प्रश्न तुम्हें खुद करने हैं कि वीना ने एक परीक्षा दी जिसमें कुल पचास प्रश्न थे, सही जवाब देने पर चार अंक मिलेंगे और गलत जवाब देने पर एक अंक कटेगा। तो वीना ने सभी प्रश्नों को उसने कोशिश करी हल करने की, जवाब दिया तो उसे कुल अस्सी अंक मिले। उसे बताओ कितने प्रश्नों का जवाब सही दिया और कितनों का गलत दिया। चलो देखते हैं। माना सही जवाबों की संख्या है जे, तो गलत जवाब होंगे तुम्हारे पचास में से जे हटा दो, इतने गलत होंगे। तो सही जवाब देने पे चार अंक मिल रहे हैं तो चार को जे से गुना करो, यानी चार जे। और गलत जवाब देने पर ये जो हमारे गलत जवाब थे ये इसको माइनस एक से गुना कर दो। अब कुल अंक है तुम्हारे अस्सी, तो यानी फोर जे, ये प्लस नहीं होना चाहिए, माइनस होना चाहिए। फोर जे माइनस वन पचास माइनस जे इक्वल टू अस्सी होना चाहिए। यहाँ ब्रैकेट खोलोगे तो माइनस एक को पचास से गुना करोगी तो तुम्हारे पास आएगा चार जे माइनस पचास प्लस जे इक्वल टू अस्सी, ये चीज़ आएगी, है ना। ये ब्रैकेट खोलोगे तो माइनस पचास प्लस जे। अब तुम इसको फोर जे प्लस जे इकट्ठे ले आओ, माइनस पचास इक्वल टू अस्सी, फिर माइनस पचास को इधर ले जाओ तो प्लस हो जाएगा वो, ठीक है। तो फोर फाइव जे, ये फोर जे और जे जुड़ के फाइव जे, अस्सी प्लस पचास ये हो गया एक सौ तीस, यानी पाँच जे एक सौ तीस के बराबर आ गए। तो जे की वैल्यू क्या होगी, एक सौ तीस बटा पाँच, इसको भाग करोगे तो छब्बीस, यानी सही प्रश्न उसने छब्बीस दिए जो जे थे, और गलत प्रश्न हो गए पचास माइनस जे यानी चौबीस। इसको तुम हल भी करके देख सकते हो, जैसे कि अगर तुम <clears throat> जो इसके सही प्रश्न थे छब्बीस, उसमें उसको चार अंक मिले, और गलत प्रश्न है चौबीस, उसमें उसको माइनस एक कटा। तो जब तुम इसको उससे गुना करोगे चार छः चौबीस, दो हज़ार, चार दूनी आठ और दो दस, एक सौ चार नंबर यहाँ मिले, या माइनस चौबीस हो गए। इन दोनों को घटाओगे तो अस्सी आ रहा है ना, तो हमने जांच कर लिया कि हमने सही करा है, ठीक है, क्योंकि सही पर उसको चार अंक मिल रहे थे और गलत पे माइनस एक कट रहा था, तो हमें पूर्णांकों की जोड़ घटा कर लिया, ठीक है। एक और प्रश्न है, सात से विभाजित होने वाली दो क्रमागत संख्याओं का योग तीन सौ तैंतालीस है। तो सात से विभाजित होने वाली दो संख्याएं, अब पहली संख्या दी है एक्स, दूसरी संख्या दी है एक्स प्लस सात, तो इन दोनों को जोड़ के आपका तीन सौ तैंतालीस, थ्री फोर्टी थ्री बनना चाहिए। दोनों क्रमागत संख्या आपको बतानी है। तो अभी सरल समीकरण हल करना है, एक्स में एक्स जोड़ा दो एक्स प्लस सात equal to three forty three, फिर आप सात को इधर ले जाओगे ये माइनस सात हो जाएगा, ये ऐसे कैसे चलता रहेगा, और फिर इन दोनों को घटा दोगे थ्री थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे दो गुना हो रहा है, इधर भाग कर दोगे, इसको इससे भाग करोगे एक सौ अड़सठ। अब इसको जांच भी कर सकते हो, अगर एक्स एक्स प्लस सात ये जोड़े तो ये आना चाहिए, तो यानी एक सौ अड़सठ और एक सौ अड़सठ और ये सात और फिर ये तुम्हारा आना चाहिए थ्री फोर्टी थ्री, तो सबको जोड़ोगे तो थ्री फोर्टी थ्री आए, इसका मतलब हमारा उत्तर सही है। पहली संख्या है एक सौ अड़सठ ठीक है, और दूसरी संख्या होगी एक सौ अड़सठ जमा सात, तो कितनी हो गई? पहली संख्या होगी वन सिक्सटी एट और अगले वाले में आप जोड़ दोगे तो एक सौ पचहत्तर। अब आप इसको चेक कर सकते हो, आठ और पाँच तेरह, एक असल, सात और सात चौदह, एक असल, थ्री फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो पहली संख्या वन सिक्सटी एट और दूसरी संख्या वन सेवेंटी फाइव, ये पहली संख्या और ये दूसरी संख्या, ठीक है। ये क्रमागत संख्याएं आपको बतानी थी। ओके, सो इस काम को करके इसकी पिक्स अपनी टीचर्स को सेंड करो। बच्चों बाहर ज़्यादा नहीं घूमो, घर के अंदर रहो। शॉपिंग करने के लिए एक या दो मेंबर्स ही बाहर निकले और वो भी फिर पूरे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, मास्क पहन के बाहर जाना है। बीमारी को अपने घर में बिल्कुल नहीं लेकर आना, अपने त्यौहार को अच्छे से मनाओ, भीड़ भाड़ ज़्यादा लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। God helps those who help themselves. Okay, और काम को पढ़ाई को करते रहो, वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, लाइक करो। हम लोग फिर नेक्स्ट worksheet में फिर मिलते हैं, ठीक है। Till then take care of yourself बच्चों, बाय बाय, नमस्कार।